Hello and welcome to my channel Taste of Home Food with Chef Amar में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आज मैं आपके साथ malpua की recipe शेयर करने जा रहा हूं और इसको बनाने के लिए कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करना होता है। अगर आप इसको फॉलो करते हो तो आपका बहुत ही बढ़िया बनाएंगे, जो मैंने वीडियो के एंड में दिया हुआ है। तो मेरा वीडियो आप शुरू से एंड तक ज़रूर देखिए और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को जितना हो सके अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो Subscribe कीजिए और बेल आइकॉन पर ऑल ऑप्शन प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी नई रेसिपी का नोटिफिकेशन मिल सके। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। अब हम कढ़ाई में one half litre full fat दूध लेंगे और दूध को गर्म करेंगे और स्पैचुला से हिलाते रहेंगे। गैस फ्लेम को मीडियम कर देंगे और दूध को अच्छी तरह से गर्म करेंगे। तब तक गर्म करना है जब तक इसकी क्वांटिटी आधी हो जाए। हमको दूध की रबड़ी बनानी है और स्पैचुला से या लेडल से कंटिन्यू हिलाते रहना है ताकि इस पर मलाई जमे नहीं और नीचे चिपके नहीं। जब तक दूध गर्म होता है तब तक हम चाशनी बनाएंगे, यानी शुगर सिरप बनाएंगे। चाशनी बनाने के लिए एक कप चीनी ली है और एक कप पानी लिया है, दोनों की क्वांटिटी इक्वल है और उसके गैस को ऑन कर देंगे और स्पैचुला से मिक्स करते रहेंगे तब तक चीनी अच्छी तरह से डिज़ोल्व नहीं हो जाए। अब इसमें थोड़ी केसर ऐड करेंगे और चाशनी के साथ अच्छी तरह से बॉईल होने देंगे ताकि अच्छा केसरिया कलर आ जाए। आप केसर की जगह फूड कलर भी यूज़ कर सकते हो, ये ऑप्शनल है, और आप बिना कलर भी बना सकते हो। चाशनी अच्छी तरह से बॉईल हो गई है और अब हम चेक करेंगे। हमको आधे धागे की चाशनी चाहिए, यानी उसके अंदर चिपचिपापन आ जाए, इतनी ही बनानी है, एक तार की नहीं बनानी है। तो आप देख सकते हो इसके अंदर चिपचिपापन आ गया है, तो ये बिल्कुल परफेक्ट है। और हम गैस को स्विच ऑफ कर देंगे और इसमें आप फ्लेवर के लिए ग्रीन कार्डमम भी ऐड कर सकते हो और रोज़ वाटर भी ऐड कर सकते हो। अगर आपको और स्ट्रॉन्ग फ्लेवर चाहिए तो थोड़ा उसमें केवड़ा एसेंस भी ऐड कर सकते हो। तो अब गैस को स्विच ऑफ कर देंगे और चाशनी को साइड में रख देंगे। तो अब आप देख सकते हो दूध अच्छी तरह से रिड्यूस हो गया है और हमारी रबड़ी बनकर तैयार हो गई है। अब गैस को स्विच ऑफ कर देंगे और रबड़ी को ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल लिंक्स को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिए।
अब हम बाउल में आधा कप छान कर लिया हुआ मैदा ऐड करेंगे। आप मेज़रमेंट के लिए कप भी ले सकते हो, कटोरी भी ले सकते हो, बाउल भी ले सकते हो, जैसा आपको उचित लगे उस हिसाब से। और अब इसमें one four teaspoon green cardamom powder add करेंगे, यानी इलायची पाउडर, और एक टेबल स्पून सूजी ऐड करेंगे। और अब इसमें थोड़ी थोड़ी करके रबड़ी ऐड करेंगे। पहले बैटर को स्मूथ करना है ताकि उसके अंदर लम्स नहीं रह जाए, और उसके बाद फिर रबड़ी ऐड करेंगे। आप इसके अंदर और अच्छा फ्लेवर के लिए सौंफ का पाउडर ऐड कर सकते हो, या सौंफ को दरदरा पीस के भी ऐड कर सकते हो, या इसमें नारियल का बुरादा भी ऐड कर सकते हो। और उससे ज़्यादा रिचनेस चाहिए तो सेफ्रॉन भीगा हुआ वो भी इसमें ऐड कर सकते हो। ये सारे ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहो तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप उसको स्किप कर सकते हो। बैटर को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स लिखकर ज़रूर बताइए। मैदा और रबड़ी को अच्छी तरह से फेंट लिया है, आप देख सकते हो बिल्कुल स्मूथ बैटर बन गया है, उसमें लम्स बिल्कुल नहीं है। अब इसमें बची हुई सारी रबड़ी ऐड करेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। बाउल में थोड़ी सी रबड़ी बची हुई है तो उसमें एक टेबलस्पून दूध डाला है और दूध को बैटर के अंदर डाल देंगे और बैटर को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। बैटर को छः से सात मिनट के लिए अच्छी तरह से फेंट लिया है और अब आप देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है, यानी इसकी जो बैटर है उसकी थिकनेस पैनकेक के बैटर जैसी होनी चाहिए। और इसमें से मैंने दो टेबल स्पून रबड़ी रखी है जो मैं गार्निश में यूज़ करूँगा। और अब ढक्कन लगा के पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे। बैटर को रूम टेम्परेचर पर रखे हुए पंद्रह मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है, यानी ये मालपुआ बनाने के लिए बैटर बिल्कुल तैयार है। तो अब हम मालपुआ बनाएंगे। पैन में घी लिया है और गैस को ऑन कर दिया है और घी को एक बार गर्म होने देंगे। आप घी की जगह ऑयल भी ले सकते हो। और इसको फ्राई करने के लिए फ्लैट पैन या कढ़ाई ही लेना है, यानी समतल होना चाहिए नीचे से। घी अब गर्म हो गया है और गैस फ्लेम को लो कर देंगे। अब लेडल से मालपुआ बैटर को घी के अंदर फ्राई करने के लिए डालेंगे। आप साइज छोटी भी बना सकते हो, बड़ी भी बना सकते हो, जैसा आपको अच्छा लगे वैसे आप बना सकते हो। अगर आपके पास कढ़ाई है तो आप एक साथ ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकते हो, अगर छोटा पैन है तो आप कम क्वांटिटी के अंदर बना सकते हो। जैसे ही मालपुआ फ्राई होके ऊपर आ जाए उसके बाद आपको लेडल, फोक या स्टिक से टर्न आउट करना है और एक बार थोड़ा सा जब पक जाए उसके बाद गैस फ्लेम को हाई करना है।
तो आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स लिखकर ज़रूर बताइए। मालपुआ को लो गैस फ्लेम पे दोनों तरफ से थोड़ा पकाना है। जैसे ही थोड़ा सा पक जाए उसके बाद गैस फ्लेम को इंक्रीज़ करना है और उसको फ्राई करना है। और उसको उलट पुलट करने के लिए आप जारा यूज़ कर सकते हो, फोक यूज़ कर सकते हो, अगर स्टिक है तो स्टिक यूज़ कर सकते हो। और चारों तरफ से उलट पुलट करना है ताकि जले नहीं और एक जैसा कलर आए। और आप पैन के अंदर या कढ़ाई के अंदर घी या ऑयल यूज़ करते हो उसकी एक इंच तक ही डालें, क्योंकि जब हम फ्राई करते हैं घी या ऑयल बहुत गर्म होता है तो जलने का डर रहता है, तो ज़्यादा आप घी नहीं डालें। और अगर आपको ज़्यादा क्रिस्पी चाहिए तो उसको थोड़ा और फ्राई कीजिए, अगर उसको आपको सॉफ्ट चाहिए तो थोड़ा मालपुआ को कम फ्राई कीजिए। और जैसे ही मालपुआ आपका फ्राई हो जाए तब थोड़ी सी वार्म चाशनी के अंदर डालना है ताकि उसके अंदर अच्छी तरह से चाशनी ऑब्जर्व हो जाए, यानी उसके अंदर तक चली जाए। तो इस प्रकार सारे मालपुआ बनाना है। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल लिंक्स को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। गरम गरम मालपुआ को वार्म चाशनी के अंदर रखे हुए पाँच मिनट हो गए हैं और उसके अंदर आप देखते हो शुगर सिरप अच्छी तरह से यानी चाशनी अच्छी तरह से ऑब्जर्व हो गई है। और अब उसको बाहर निकाल के एक झारे में रख देंगे ताकि उसमें एक्स्ट्रा जो शुगर है यानी एक्स्ट्रा चाशनी है वो निकल जाए। और उसके बाद हमारा मालपुआ तैयार है। तो आप घर पे बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए और आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट लिखकर ज़रूर बताइए। तो मालपुआ बनकर तैयार है। अब इस पर थोड़ी सी गार्निश कर लेंगे। मालपुआ को आप जलेबी की तरह गर्म दूध के साथ भी इंजॉय कर सकते हो। तो मेरी रेसिपी देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। मालपुआ बनाने के लिए कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करना होता है। अगर आप वो फॉलो करते हो तो आपके मालपुआ बहुत ही बढ़िया बनेंगे, जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आप बैटर खोए से भी बना सकते हैं और रबड़ी से भी बना सकते हैं। अगर आप खोए से बनाते हैं तो उस बैटर के अंदर आप पानी भी यूज़ कर सकते हैं और दूध भी यूज़ कर सकते हैं। ये ऑप्शनल है, आप दूध यूज़ करना चाहो तो दूध कर सकते हो और पानी यूज़ करना चाहो तो आप पानी यूज़ कर सकते हो। और अगर आप रबड़ी से बैटर बनाते हो तो उसके अंदर दूध ही यूज़ करना है, क्योंकि रबड़ी थोड़ी पतली होती है और मावा बहुत रिच होता है। अगर आपका बैटर गाढ़ा हो जाए तो उसके अंदर थोड़ा गर्म दूध मिला के आप बैटर को सेट कर सकते हैं और अगर पतला हो जाए तो उसके अंदर थोड़ा सा मैदा डाल के अच्छी तरह से विस्क करना है और पाँच से सात मिनट के लिए बैटर रखना है। आपका बैटर एज इट इज़ हो जाएगा, यानी उसकी कंसिस्टेंसी वापस ठीक हो जाएगी। और मालपुआ को क्रिस्पीनेस देने के लिए उसमें सूजी ऐड करते हैं। सूजी से आपका जो मालपुआ बनाएगा बहुत ही क्रिस्पी बनाएगा, क्रिस्पी एंड सॉफ्ट बनेगा। और कोई लोग मालपुआ बनाने के लिए कॉर्नफ्लोर का यूज़ करते हैं। अगर आप कॉर्नफ्लोर का यूज़ करते हैं तो उसके अंदर थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालना है ताकि वो अच्छी तरह से बबल्स आए और उसका फर्मेंटेशन बढ़िया हो। तो इन बातों का थोड़ा ध्यान रखना है तो आपका मालपुआ बहुत ही बढ़िया बनेगा।
Thanks for watching my video. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो Subscribe, Like and Share जरूर कीजिए। If you have any comments please write down in comments box.